सभी को नमस्ते। क्लास सेवेंथ की फिजिक्स में जो चैप्टर लाइट हमने शुरू किया था, ये इसका थर्ड लेक्चर है। पिछले लेक्चर में हमने स्फेरिकल मिरर्स के बारे में पढ़ा, उससे पहले प्लेन मिरर को भी समझ चुके थे, ठीक है। स्फेरिकल मिरर्स में आपने कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर के बारे में देखा, किस तरह उसकी, उसकी सहायता से हम इमेजेस को बनाते हैं, रियल इमेज, वर्चुअल इमेज, इसको आपने समझा, ठीक है। आज हम लोग यहाँ Lens पे सबसे पहले चर्चा करेंगे, ठीक है। उसके बाद Prism के बारे में बात करेंगे, कलर्ड लाइट, वाइट लाइट, इसको बहुत बेहतर से समझेंगे। देखिए ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेंगे आज के भी, क्योंकि मिरर के बारे में भी, Lens के बारे में भी, Prism के बारे में भी, ठीक है, जो वाइट लाइट, कलर्ड लाइट, इस तरह जो बताएंगे आज हम, उसको आपको आगे भी पढ़ना है, ठीक है। अगर अभी आप जाने रहेंगे तो आगे आपको सरलता रहेगी, ठीक है। देखिए तो Lens पे चर्चा अगर हम करें तो Lens जो है वो दो प्रकार का होगा, जिस तरह मिरर था दो प्रकार का, एक होगा कॉन्वेक्स, Convex Lens, ठीक है, एक होगा Concave Lens, ठीक। दोनों पर अलग-अलग चर्चा करेंगे हम लोग, बहुत आराम से एक एक चीज़ें समझेंगे, क्या उसकी पहचान है, किस तरह का वो दिखता है, हम यहाँ चित्र बना करके आपको दिखाएंगे, किस कैसी कैसी इमेजेस बनती हैं, रियल, वर्चुअल, इरेक्ट, इन्वर्टेड, इस तरह से जिस प्रक-, जिस जिस तरह हमने मिरर में जो जो चीज़ें जानी थी वही वही Lens में जानेंगे, लेकिन कुछ फर्क होगा। जैसे आपको मिरर के लिए हमने चम्मच का एग्जाम्पल, अ, चम्मच को दिखाया था, उससे आपको स्फेरिकल मिरर आप समझे थे, कॉनकेव और कॉन्वेक्स को, या, अ, और साथ ही साथ मिरर में ये भी था कि एक तरफ से आप रिफ्लेक्शन करा रहे थे और एक तरफ पॉलिश्ड सरफेस था, एक सरफेस से रिफ्लेक्शन हो रहा था और एक पॉलिश्ड सरफेस था। Lens में क्या है, Lens जो है वो ट्रांसपेरेंट, जैसे हमने यहाँ Lens जो है वो ट्रांसपेरेंट होता है, हमने यहाँ जो चश्मा ये लगाया हुआ है इसमें भी ये Lens लगे हुए हैं, ठीक है ना, जिसके आर पार से हम देख रहे हैं ये Lens है। आपके घर में भी कोई चश्मा लगाता होगा, हो सकता है आप खुद चश्मा लगाते हो, तो वो Lens आपने पहना हुआ है, ठीक है। तो Lens आप साफ देख पा रहे हैं कि भाई ट्रांसपेरेंट है, ब्लॉक हुआ तो हम देखेंगे कैसे, ठीक है। कॉन्वेक्स और कॉनकेव मतलब जब किसी को आंख से संबंधित इस तरह की दिक्कतें होती हैं कि दूर की चीज़ें नहीं दिखती या पास की नहीं दिखती या दोनों देखने में दिक्कत है, तो हम कॉनकेव या Convex Lens की सहायता से या दोनों की सहायता से उसकी इस, अ, कठिनाई को, दृष्टिदोष को दूर करते हैं, ठीक है। तो ये वहाँ भी यूज़ हो रहा है, आपके चश्मे में ही यूज़ हो रहा है। किस तरह पहचान होती है, ठीक है, किस तरह पहचान होती है उसके बारे में भी समझेंगे, कैसा दिखता है, क्या हम उसका चित्र बनाते हैं वो भी समझेंगे। तो शुरू करते हैं सबसे पहले Convex Lens के साथ। ठीक है ना। देखो Convex Lens का हम सबसे पहले चित्र बना दे रहे हैं। तो Convex Lens कुछ इस प्रकार का होता है, और थोड़ा बड़ा बना दे रहे हैं। ठीक है, Convex Lens कुछ इस तरह का होता है। इसमें क्या खास बात आप देख रहे हैं कि ये किनारों से पतला है, इसके किनारे जो हैं वो पतले हैं यानी थिन हैं, और बीच का हिस्सा इसका काफी मोटा है यानी थिक है। ठीक है, हम यहाँ लिख भी दे रहे हैं, किनारे जो हैं वो थिन हैं, पतले हैं, पतला या पतले किनारे। ठीक, किनारा इसका क्या है, थिन है, हिंदी ऊपर लिखी हुई है, और बीच से ये थिक है। ठीक, यानी बीच से मोटा है। ठीक, बीच से मोटा है। ठीक, तो Convex Lens की पहचान आपने यहाँ पर जानी, क्या है पहचान, कि ये किनारों से पतले होते हैं, दोनों किनारों से पतले हैं और बीच से थिक है या मोटा है, किनारों से थिन है। ठीक है, क्लियर हो गई होगी बात। अच्छा, अब यही पहचान वाली जो बात है इसी को आगे बढ़ाते हैं। ठीक, मिटाइए देते हैं, चलो फिर बना लिया जाएगा। जितनी बार चित्र बनाएंगे उतनी बार मेरी भी प्रैक्टिस होगी, आपकी भी आंखों के आगे बार बार आएगा तो आपको भी पहचान अच्छे से हो जाएगी, दिमाग में रहेगा। आप खुद भी कागज पे जरूर बनाएं, बार बार बनाएं। आपको लगता है कागज वेस्ट हो तो उसके लिए घर में न्यूज़पेपर आता होगा, वो रद्दी में बिक जाएगा, रद्दी में बिकने से पहले उस पर चित्र बना लो, कुछ लिख लो। ठीक है, दूसरी चर्चा क्या करना है हम लोग, कॉनकेव की। ठीक है, कॉन्वेक्स की कर लिया, अब Concave Lens की कर रहे हैं। वो कैसा दिखता है, देखो ऐसा, वो कुछ इस तरह का दिखता है, ठीक है। वहाँ क्या था, वो ऐसा था। कॉन्वेक्स कैसा था, बीच से, बीच से मोटा था, किनारों से पतला था। Concave Lens क्या है, किनारों से मोटा है और बीच से देखो पतला है, ठीक है ना। कैसा है, किनारों से मोटा है, दोनों किनारे इसके मोटे हैं, ये किनारा भी मोटा है, ये भी मोटा है, ठीक है। वहीं पर बीच का हिस्सा पतला है, लिख लेते हैं। तो किनारे जो हैं वो थिन हैं, पतला बार बार लिख, वो हिंदी में लिखने की जरूरत, सॉरी, किनारे थिक हैं और बीच से ये थिन है, ठीक। किनारा क्या है, थिक है, मोटा है, ठीक हो गई बात। फिर एक बार, Concave Lens किनारों से थिक है या मोटा है, बीच से थिन है या पतला है और थिक, बात हो गई। कॉन्वेक्स में ठीक उल्टा है। चित्र को दिमाग में रखेंगे तो आप थिन और थिक में कभी कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है ना। अगर वर्ड की मीनिंग पता हो तब कंफ्यूज नहीं होंगे। अगर आपके मन में चित्र है, रटने की सोचेंगे कि कॉन्वेक्स ऐसा कॉनकेव ऐसा है, नहीं याद हो सकता, वो कंफ्यूजन होगी ही होगी भाई। वो कोई ऐसी अजीब बात नहीं हो, साधारण सी बात है कि आप रटने का प्रयास करेंगे तो आपको कंफ्यूजन होगी ही होगी। लेकिन अगर चित्र को दिमाग में रखेंगे तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। आप कहीं भी हों उसको सोच सकते हैं, खुद दिमाग लगा सकते हैं, सपने में भी बता सकते हैं, कोई नींद से उठा के भी पूछेगा तो बता लेंगे कि कॉनकेव, तो तुरंत दिमाग में चित्र बनेगा, कॉनकेव इस तरह बनता है, किनारे से मोटा होता है, बीच से पतला होता है, ठीक। चलो अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं Lens से जो इमेज बनती है या प्रतिबिंब बनते हैं। तो देखो होता क्या है, बहुत ज़्यादा आपको इसके डायग्राम अभी बना करके नहीं दिखाने हैं हमें, ठीक है, वो आगे की क्लासेस में है, मेन हम यहाँ पर बता दे रहे हैं। देखो कॉन्वेक्स जब होगा, ठीक है ना, कॉन्वेक्स जब होगा, Convex Lens से तो इमेज कैसी होगी? रियल होगी या वर्चुअल होगी, दोनों हो सकती है, ठीक है। जब रियल होगी तो इन्वर्टेड होगी, उल्टी होगी, इन्वर्टेड होगी। जब वर्चुअल होगी तो इरेक्ट होगी या सीधी होगी, ठीक है, ठीक। वहीं दूसरी तरफ, अच्छा, <clears throat> Convex Lens से छोटी भी बन सकती है इमेज, बड़ी भी बन सकती है। Concave Lens में क्या है, नीचे हम लिख रहे हैं थोड़ा, कॉनकेव में सिर्फ वर्चुअल बनेगी और चूंकि वर्चुअल बनेगी तो ये इरेक्ट होगी, सीधी होगी, ठीक है। Concave Lens में हमेशा इमेज छोटी ही बनेगी, बहुत ऑब्जेक्ट से बड़ी नहीं बन सकती, ठीक। ये बात हो गई Convex Lens और Concave Lens से इमेज किस प्रकार की बनती है। अब देखो मैग्नीफाइंग ग्लास जो होता है, हम सिर्फ जानकारी के लिए बता दे रहे हैं, लिख नहीं रहे हैं उसको। मैग्नीफाइंग ग्लास जो होता है जिससे आप छोटे अक्षरों को पढ़ते हैं, ठीक है, या इंसेक्ट्स वगैरह जो बहुत छोटे हैं उनको देखने की कोशिश करते हैं, तो वो Convex Lens लगा होता है मैग्नीफाइंग ग्लास में, ऑब्जेक्ट की इमेज को इनलार्ज करने के लिए, क्योंकि कॉनकेव से कभी भी इमेज बहुत बड़ी नहीं बन सकती, हमने अभी अभी बताया। अब देखो कुछ चीज़ें और समझ लो। ये कौन सा Lens है? कॉन्वेक्स है, आप इसको पहचान गए, ठीक है, Convex Lens है ये। इसकी प्रॉपर्टी आपको चित्र से दिख रही होगी, किनारों से मोटा, किनारों से पतला, बीच से मोटा है, ठीक है। देखो एक चीज समझो, ये आपको एक मिनट, इसको Prism बताने के बाद बताते हैं, अभी Prism आगे बताएंगे ना तब बताएंगे, इसीलिए वीडियो में रुके रहना, ठीक है, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत बातें और बहुत ही ज़रूरी बातें आपको बताने वाले हैं। देखो अब बात कर लेते हैं सनलाइट की। सन से जो लाइट आ रही है वो बेसिकली है वाइट लाइट, ठीक है, ठीक। आपने देखा होगा कि जब बारिश होती है और बारिश के बाद सूर्य के, सूर्य की किरणें जब पड़ती हैं, ठीक है, उसके बाद रेनबो बनता है। आपने अगर रेनबो कभी देखा होगा तो उसमें देखा होगा कि रेनबो में सात कलर होते हैं, सात कलर का रेनबो बनता है, ठीक।
उसी तरह एक Prism होता है, Prism, ठीक है। आपको आगे Prism हाथ में लेने भी मिलेगा, उससे एक्सपेरिमेंट करने भी मिलेगा, उसके लिए मत चिंता करिए। कुछ इस तरह का होता है। ये हम सिर्फ एक टू डी डायग्राम बना रहे हैं, वो थ्री डी अपना मस्त आपको जब मिलेगा तो आप देखेंगे। होता क्या है Prism में, जब आप अगर Prism को अपने स्टडी टेबल पे रखें और थोड़ा सा सूर्य का प्रकाश इस पर पड़े तो आपको वो सात रंग रेनबो वाले ही दिखेंगे। कैसे दिखेंगे देखो दिखाते हैं। जैसे देखो ये वाइट लाइट, ये वाइट लाइट जो है आ रही है, वाइट लाइट बहुत महीन होगा, हो सकता है ना दिख रहा हो, हम बोल दे रहे हैं वाइट लाइट, यहाँ लिखा हुआ है हमने वाइट लाइट, ये आ रही है यहाँ से। ये Prism में से जब गुजरेगी, देखो Prism का ये आधार है, थोड़ी बहुत मैथ जानते हो कि अगर ये ट्रायंगल मानो इसको, तो ये इसका बेस है। ये जो लाइट इधर से ऐसे आ रही है, ये किन्हीं कारणों से, किन कारणों से ये आगे पता चलेगा, किन्हीं कारणों से होता क्या है, ये बेस की तरफ हल्की सी मुड़ जाती है, इस बेस की तरफ मुड़ जाती है। तो ये कुछ इस तरह का होता है, तीन चार, ठीक है, इस तरह से होता है। हम सात लाइन खींच नहीं रहे हैं क्योंकि बहुत बड़ा हमने चित्र बनाया नहीं है, ठीक है। तो क्या बात ध्यान रखोगे कि बेस की तरफ मुड़ जाती हैं हल्का सा, इस बात को जरूर ध्यान रखो। जो हम उस समय अभी टॉपिक बताने जा रहे थे वो इसी पे बेस्ड है कि Prism की ओर हल्का सा झुकती हैं, ठीक है। अब देखो ये वाइट लाइट सेवन कलर्स में विभाजित हो जाती हैं। कौन कौन से हैं वो कलर? सबसे पहले रेड, ठीक है। अब इसको देखो याद रखने का एक तरीका है, Vibgyor, ठीक है। तो, अ, रेड के बाद ऑरेंज, हमको खुद इसी तरह याद है इसलिए हमने लिखा, ठीक है। येलो, ठीक, ग्रीन, ब्लू, ये तो काफ़ी नीचे होता जा रहा है, इंडिगो और वायलेट, ठीक। क्या है? Vibgyor, लेकिन उल्टा है, red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. आपको जब Prism, Prism मिलेगा तो आप उसमें पाएंगे कि इस तरह से ऐसा होता है।
इसमें भी और तमाम आगे की बातें हैं, वो आपको आगे की क्लासेस में बताई जाएंगी, ठीक है। बहुत प्यारी प्यारी बातें हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल आप क्या जानें कि जब वाइट लाइट Prism में प्रवेश करती है, Prism से निकलने के बाद वो सात रंगों में विभाजित हो जाती है। वो सात रंग होते हैं Vibgyor, Vibgyor, ठीक, V I B G Y O R. उस Vibgyor से ये इस तरह का ये कलर बनता है, ठीक है। ये कलर निकलते हैं, ये सात रंग होते हैं, ठीक। सात रंग के सपने और ये सात रंग इसी से निकलते हैं, ठीक है। मैंने तेरे लिए सात रंग के सपने चुने, सपने सुरीले। हाँ, अब आ जाते हैं टॉपिक पे, Convex Lens. Convex Lens कैसा होता है? आपके दिमाग में चित्र बनना चाहिए, बना है तो अच्छी बात है, नहीं बना तो और अच्छी बात है। देखो ये Convex Lens है, यहां से जब लाइट आएगी, जैसा देखो हमने Prism बनाया, ऐसा कुछ Prism बनाया था, बनाया था ना। इसमें क्या तुम Prism को देख पा रहे हो? इसमें Prism देख पा रहे हो? कैसे? ये देखो, अभी देख पाओगे, दो Prism दिखेंगे इसमें, अगर हम बीच में एक लाइन खींच लें, खींच दिया हमने। अब देखो दो Prism दिख रहे हैं, हल्के हल्के Prism दिख रहे हैं, एक ये Prism दिख रहा होगा और एक उल्टा Prism ये दिख रहा होगा, दिख रहा है। ये बेस है, बीच वाली जो लाइन हमने खींची ये बेस की तरह दिख रही है, ठीक। अब देखो जो फंडा हमने बताया था कि जब वाइट लाइट इंटर करती है Prism में तो वो हल्का सा बेस की तरफ झुक जाती है, वही सेम चीज़ यहाँ करेंगे। जब लाइट ऐसे आएगी तो ये हल्का सा बेस की तरफ झुक जाएगी, ठीक। जब लाइट ऐसे आएगी या ऐसे आएगी तो यूं बेस की तरफ झुक जाएगी। तो आप देखें, आप देखें कि लाइट जो है कैसे हो रहा है, ऐसे फिर हल्का सा बेस की तरफ झुक जा रही है, कैसा, ऐसे और फिर ऐसे, ऐसे फिर ऐसे। मतलब कहने का कि दोनों तरफ से, बहुत अच्छा तो हमने चित्र नहीं बनाया, लेकिन देखो दोनों तरफ से क्या हो रहा है, अगर दो भागों में इस Lens को ऐसे बांटा जाए तो ये एक पॉइंट पे आ रही हैं, क्योंकि इधर से भी आएगी तो बेस इधर है, इस तरफ झुकेगी, इधर से आएगी तो इस तरफ झुकेगी, यानी एक पॉइंट पे जा करके मिल रही हैं, कन्वर्ज कर रही हैं, ठीक है, कन्वर्ज कर रही हैं, इसलिए इसको कन्वर्जिंग Lens भी कहते हैं, कन्वर्जिंग Lens, ठीक। दूसरा नाम है इसका ये। वहीं यही सेम चीज आप देखें, कॉनकेव में क्या है, आप वीडियो पॉज करके दोबारा सोच सकते हैं अगर आपको मेरी बात ना पची हो तो, लेकिन हमने जो बात Prism में बताई थी उसी को यहाँ पर यूज़ किया है। देखो ये है Concave Lens. Concave Lens में क्या है, यहाँ पर तो आपको बहुत क्लियर अब Prism दिख रहा होगा कुछ इस तरह से, और यहाँ से ये इसका बेस दिख रहा होगा, ये बेस और ये बेस दिख रहा होगा। अब यहाँ पे क्या होगा, जब लाइट आएगी तो ये ऐसे बटेगी, या आप अगर ऐसे करें, ज़्यादा अच्छा बनाने की अगर कोशिश करें तो ऐसे स्ट्रेट पैरेलल लाइंस आएंगी और इधर चली जाएंगी, इधर आएंगी, इधर चली जाएंगी, तो ये क्या है, दूर दूर जा रही हैं, तो ये डाइवर, दूसरा नाम है इसका डाइवर्जिंग Lens, ठीक है। ये कुछ स्पेशल बातें आपको बतानी थी, आगे भी इसका नाम आपको बताया जाएगा, कारण सहित हमने यहाँ पर समझा दिया, ठीक। कॉनकेव Convex Lens के बारे में आपने समझा, Prism के बारे में समझा, सनलाइट वाइट लाइट कलर्ड सब बताया, Vibgyor बताया याद रखने के लिए, यही सात कलर होते हैं, इसी तरह हर कोई याद रखता है Vibgyor, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना काफ़ी है और इस चैप्टर के लिए भी इतना काफ़ी है। आगे फिर इस चैप्टर को फिर अभी डील करना है हम लोग को, एट्थ क्लास में भी करना है, फिर टेंथ में भी करना है, आगे भी करना है, ठीक। लेकिन अभी सेवन्थ क्लास के लिए इतनी जानकारी काफ़ी है। तो बाकी आप अपने एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को करिए, बुक को पढ़िए, ठीक है, बुक को ज़रूर पढ़िए। सबसे स्पेशल चीज़ यही है कि आप बुक को रीड करें, थोड़ी कठिनाइयाँ होंगी लेकिन बुक को रीड ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में और कुछ नई बातें जानेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।